हम लोग अपना जो रूटीन होता है वो दूसरों के रूटीन को देखकर सेट करते हैं। बट दो या चार दिन हम उस रूटीन को फॉलो करने के बाद कहीं ना कहीं उस रूटीन को पीछे छोड़ देते हैं या फिर ना हमें इरिटेशन होने लगती है, गुस्सा आने लगती है और फिर हम उस रूटीन को छोड़ देते हैं। बट आपको ना ऐसा नहीं करना है। आपको अपने टाइम के अकॉर्डिंग आप किस वक्त एक्टिव होते हैं, किस वक्त नहीं होते हैं, उस टाइम के अकॉर्डिंग आपको ना अपने टाइम को सेट करना है। तो आज मैं इसी टॉपिक के ऊपर लाई हूँ एक इंटरेस्टिंग सा वीडियो, जो कि शायद आप लोगों को अपना रूटीन सेट करने में मेरी वीडियो से थोड़ी सी हेल्प मिले। तो चलें आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hey everyone, welcome back. I hope आप लोग सभी बेहतर होंगे, खुशहाल होंगे और मज़े में होंगे। तो यहाँ ना सबसे पहले स्टार्टिंग करते हैं हम लोग सुबह के जो भी पाँच से दस मिनट होते हैं वो हम लोग खुद को दें। खुद को देने का मतलब ये नहीं है कि आप अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। बिल्कुल खुद को देना है। आप शांति में कहीं भी अपना एक जो आपको स्पेस अच्छा लगता है, घर का जो भी कॉर्नर अच्छा लगता है, वहाँ आप सुकून से बैठें, कोई भी अपना ड्रिंक एंजॉय कर सकते हैं। तो मेरा बस यही रहता है कि मॉर्निंग में उठने के बाद मैं पाँच से दस मिनट अपने लिए सुकून के निकालती हूँ, बैठ के एक गिलास पानी पीती हूँ और जहाँ भी बैठी होती हूँ बस उस चीज़ को देखना, अगर हल्की फुल्की सी भी गड़बड़ लग रही है या इधर से उधर चीज़ हो गई है तो बस उसको वहीं के वहीं सेट कर दिया। तो अगर सुबह में अगर आप लोग अपने आप को 10 से 5 मिनट देते हैं तो इसमें बिल्कुल भी बुराई नहीं है, बल्कि आपका जो पूरे दिन का रूटीन है वो बहुत ही अच्छे से स्ट्रेस फ्री होके जाने वाला है। उसके बाद सेकंड जो मेरा काम होता है वो ये कि जो मेरा सबसे बोरिंग काम होता है मैं कोशिश करती हूँ कि सबसे पहले उसी को ख़त्म करूँ। तो ना जैसे कि यहाँ पे प्रेस करना मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, तो मैं कोशिश करती हूँ कि मॉर्निंग में ही दो से चार कपड़े जितने भी मुझे दिख रहे हैं उनको मैं फटाफट से प्रेस करके रख दूँ, जिससे कि मुझे फिर पूरे दिन ये नहीं लगेगा कि हाँ भाई कपड़े पड़े हैं मुझे उनको प्रेस करना है। और डेली ही मैं द, दो से चार कपड़े, पांच कपड़े, मतलब जितने मुझे अच्छे लगते हैं अपने हिसाब से उतने मैं प्रेस करके रख देती हूँ। ऐसा नहीं है कि दो से चार दिन के इकट्ठे कर लिए और फिर बस एक बार या एक दिन आप प्रेस लेके बैठ गए और पूरा दिन आपका प्रेस करने में ही जा रहा है। तो मैं ये रूटीन बिल्कुल भी अपने अंदर नहीं लाती हूँ, क्योंकि मुझे प्रेस करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। इसलिए ना मैं 10 से 5 मिनट प्रेस के रखती हूँ और कोशिश करती हूँ कि सबसे पहला जो मेरा काम होता है वो मैं यही करूँ। तो आप भी अगर आपको ज़रूरी नहीं है प्रेस करना ही हो, आपको जो काम बेकार लगता हो, यानी कि जो काम में आपको बोरिंग आती हो तो आप उस काम को पहले करके फ्री हो सकते हैं। इससे फिर आपको ये रहेगा कि दिन में आपको जो भी काम करने हैं, वो आप अच्छे से अपने बढ़िया तरीके से काम करेंगे। ऐसा नहीं होगा कि बोरिंग काम करते हुए आपको भी बुरा लगे और फिर आप लास्ट में आके थोड़ा थक भी जाएँ और फिर जो काम है आपका आप उसको पेंडिंग कर दें कि छोड़ो यार कल कर लेते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। कोशिश करें कि जो भी काम आपको अच्छा नहीं लगता है तो सबसे पहले आप उसको ही निपटा दें। तो यहाँ पे मेरे जो भी कपड़े हैं थोड़े बहुत, तो उनको मैं आयरन करके रख दूँगी। और अब जो है दिन भर का मेरा सबसे बोरिंग जो काम था वो मैंने अपना निपटा दिया है। इसके बाद ना जो भी मेरे काम होंगे वो अच्छे तरीके से होंगे और मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये मेरा बोरिंग काम है, मैं इसको छोड़ देती हूँ। इसके बाद आपको खुद के लिए तैयार होना है, क्योंकि तैयार हो जाते हैं ना हम लोग तो हमें ना काफ़ी अच्छा लगता है, एक प्रेजेंटेबल लुक होता है। अगर कोई गेस्ट वगैरह आ भी जाए तो आपको बेकार नहीं लगेगा और ख़ुद में भी आपको अच्छा फील होता है। ज़रूरी नहीं है कि हम दूसरों के लिए तैयार हों, कभी ना आप लोग खुद के लिए भी तैयार होके देखिए और उस दिन यकीन माने कि आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। ज़रूरी नहीं है कि हमने ना बहुत ज़्यादा मेकअप करना है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बस आप अगर सुबह बात वगैरह कर ली है तो फिर आप ना अच्छे से थोड़ा सा हल्का फुल्का टचअप कर लें, जो भी आपको पसंद है, काजल वगैरह लगाना, लिपस्टिक वगैरह लगाना, तो वो आप कर लें। और साथ में ना आपकी अपनी स्किन का ज़रूर ध्यान रखें। तो यहाँ ना मैं नहाकर आ गई थी और उसके बाद फिर जो भी हल्का फुल्का मुझे अपना टचअप करना होता है वो कर लेती हूँ, प्लस अपनी स्किन का भी ध्यान रखती हूँ। इसी के बाद ही फिर मैं लग जाती हूँ अपने और कामों में। तो ना मॉर्निंग में उठकर हम लोग सभी बेड मेकिंग तो कर ही लेते हैं, बट फिर भी दिन में एक से दो दफ़ा बच्चे वगैरह खेलते हैं तो बेड बिगड़ ही जाता है। तो यहाँ पे ना मॉर्निंग में उठ के मैंने अंदर वाले बेड को तो बहुत ही अच्छे से बना लिया था, बाहर वाले बेड को भी मैं अच्छे से इसकी बेडशीट वगैरह उतार के झाड़ के दोबारा से मैं इसको लगा दूँगी। तो आपने ना क्या करना है कि अगर आप किसी के टाइम टेबल को देखकर अपना रूटीन बनाते हैं तो कोशिश करें कि आप पहले ये देखें कि आप किस वक्त एक्टिव रहते हैं, किस वक्त आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने काम को समेट सकते हैं। तो जिस वक्त आप अब आपको लगता है कि हाँ भाई मेरा ये टाइमिंग बहुत ही अच्छी है और इस टाइम मैं काफ़ी अच्छे से एक्टिव रहती हूँ, तो आप कोशिश करें कि उसी टाइम में ही आप अपने ज़्यादा से ज़्यादा काम को टू डू लिस्ट में लिख लें और कोशिश करें कि आप उसको उतने ही टाइम में करने कर लें। तो इससे ना ये होगा कि आप उस टाइम को और उस काम को एंजॉय करेंगे। हम लोग ना ऐसा होता है कि दूसरे के रूटीन को देखकर अपना भी टाइम उसी अकॉर्डिंग सेट करते हैं, बट ऐसा नहीं हो पाता है। मैं मेरा टाइम अगर अपना टाइम टेबल बनाऊंगी तो मैं अपना ये देखूंगी कि मैं किस टाइम एक्टिव रहती हूँ, तो आपने भी बस यही देखना है।
इसी के साथ ही डेली ही अगर आपको कुकिंग का शौक़ है या नहीं भी है तो कोशिश करें कि पाँच से दस मिनट वाली क्विक सी रेसिपी आप बनाने की कोशिश करें। तो ना इससे ये होगा कि आपको भी काफ़ी सारी ऐसी रेसिपी होंगी जो आ जाएँगी और ये भी नहीं लगेगा कि टाइम भी काफ़ी ज़्यादा जाने वाला है तो छोड़ो, इग्नोर करते हैं, नहीं करते। आप लोग मोबाइल फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं, उसमें देख सकते हैं कि क्विक सी बनने वाली रेसिपी। और इससे ना ये होगा कि आपकी कुकिंग स्किल भी काफ़ी अच्छी हो जाएगी, प्लस आपको भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो बनानी आ जाएँगी और पाँच से दस मिनट में बन के तैयार भी हो जाएँगी। तो ना पहले मैं भी ये चीज़ें अवॉइड करती थी और आ, मतलब नॉर्मली बस जो खाना वगैरह होता है बनाना वही करती थी, बट ये छोटी छोटी सी रेसिपी या क्विक सी बनने वाली रेसिपी को मैं नहीं देखती थी। बट जब से मैंने इन चीज़ों को फॉलो करना शुरू किया है तो यकीन माने मतलब काफ़ी सारी रेसिपी ऐसी हैं जो कि मुझे आ गई हैं। तो बस पाँच से सात मिनट मुझे यहाँ पर लगे और मैंने दूध को बॉईल करके उसमें कस्टर्ड पाउडर को अच्छे से ऐड कर लिया और उसको भी मैंने यहाँ पे आ, मतलब मिक्स करके अच्छे से दूध में बॉईल लगा लिया है और अब मैं इसको छोड़ दूँगी ठंडा होने के लिए। इसी के साथ ही अगर आपका फेस्टिव सीज़न स्टार्ट हो रहा है तो आप ना अपने कपड़ों को पहले से ही निकाल के रख सकते हैं, जिससे कि ना उस टाइम पे आपका आधे से ज़्यादा टाइम कपड़ों को ढूँढने में ना जाए। या फिर आप फेस्टिव सीज़न में अपने कपड़ों को यूज़ कर चुके हैं तो उसके बाद आप उन्हें वॉश करके, आयरन करके अच्छे से रख सकती हैं। तो इससे ना ये होगा कि कपड़े आपने जो भी निकाले हैं वो ऐसे ही नहीं पड़े रहेंगे, आपके घर में एक मैस क्रिएट नहीं करेंगे, ना ही आपके घर के एक कॉर्नर को गंदा करेंगे। यानी कि कोई भी धुला कपड़ा हो या फिर गंदा हो, अगर वो एक कॉर्नर में पड़ा रहे तो वो भी एक मैस क्रिएट करता है। तो यहाँ पे ना फेस्टिव सीज़न के बाद जो भी बच्चों के मेरे जो कपड़े थे तो मैं यहाँ पे उन्हें आ, मतलब वॉश मैंने कर लिए थे, जो आयरन करने के थे वो आयरन कर दिए और सारे कपड़ों को ही मैं एक जगह पर इकट्ठा करके, यानी कि जहाँ मुझे इन कपड़ों को रखना है मैं रख दूँगी। तो इससे ना आपका क्या होगा कि नेक्स्ट टाइम के लिए आपका जो काम है वो कम हो जाएगा, क्योंकि जो भी काम है आप उसे हाथ के हाथ समेटते हुए जा रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि आप इन कपड़ों को भी अगर सोचेंगे कि मैं कल रख दूँगी, परसों रख दूँगी, तो ये कपड़े भी आपका एक मैस क्रिएट करेंगे। तो जैसे कि मेरा आज मतलब ईद हो, हो के चुकी थी, तो जो भी कपड़े मैंने, बच्चों ने, हस्बैंड ने, जिन आ, हम सब सब लोगों ने जो यूज़ किए थे ना, तो मैं उन सारे कपड़ों को ही अच्छे से मैंने वॉश कर दिया था, आयरन वगैरह करके। मैं आज मैंने अपनी मतलब लिस्ट में लिखा था कि मुझे ये सारे कपड़े सेट करने हैं, जहाँ रखने हैं बैग में, फर्नीचर में, तो मैं उन सारे कपड़ों को उसी जगह पर सेट कर दूँगी। तो ये भी एक काम होता है कि फेस्टिव सीज़न से पहले हमें अपने कपड़ों को निकालना है, पहनना है और उसके बाद फिर कपड़ों को फिर से वॉश करके, आयरन करके उन्हें उन्हीं की जगह पर रखना है। तो ना जब आप लोग ये आदत अपने अंदर ले आएँगे कि जो भी आपको काम दिख रहा है या किसी भी एक हिस्से की आपको डीप क्लीनिंग करनी है, डिक्लटरिंग करनी है, तो यकीन माने कि आपका जो काम है वो आपको भी खुद ऐसा लगेगा कि आपके लिए ज़्यादा कोई काम होता ही नहीं है। घर भी आपका एकदम से ऑर्गेनाइज रहता है, मेंटेन रहता है और बिल्कुल भी आप पे मेहनत भी नहीं पड़ती। हम लोग अपनी आदत की वजह से छोटे-छोटे कामों को पेंडिंग करते करते एक दिन इतना बड़ा कर लेते हैं कि फिर हमें खुद ही फ्रस्ट्रेशन होती है। तो मैंने ना कपड़े वगैरह वॉश कर लिए थे और आयरन वगैरह करके जो भी फेस्टिव सीज़न के कपड़े थे तो सारे मैंने रख दिए। इसी के साथ ही ना तो बेडरूम में बच्चे वगैरह जब खेलते हैं तो ना टॉयज़ वगैरह बिखेर देते हैं, बट आपने ना क्या करना है कि बिल्कुल टेंशन फ्री रहना है, गुस्सा नहीं करना है। बच्चे हैं, खेलेंगे कूदेंगे, सामान भी बिखेरेंगे, बट आप शांति से अपने काम को करने की कोशिश करें। तो बस यहाँ पे ना जितने भी टॉयज़ वगैरह थे मैंने उनको समेट दिया है और जो भी पिलोज़ वगैरह हैं उनको उठा के बेडशीट को मैं यहाँ पे फिर से झाड़ के दोबारा से लगा दूँगी। तो मेरी ना कोशिश यही रहती है कि मॉर्निंग में उठ के तो मैं अपने बेड को एक बार बनाती हूँ, बट कोशिश रहती है मेरी कि मैं दिन में भी अगर हल्का फुल्का सा भी मुझे बिखरा हुआ दिख रहा है तो मैं उसको फिर से सेट कर दूँ वहीं के वहीं। क्योंकि ना घर में मतलब बेड रूम में अगर बेड हमारा बेकार या मैसी मैसी पड़ा होगा ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और जब एक बार आप, आप अपने काम को अच्छे से समेटना सीख जाएँगे तो आपको ना बिल्कुल भी गुस्सा नहीं आएगा और आप बच्चों पे भी नहीं गुस्सा करेंगी, ना ही आपको चिड़चिड़ापन आएगा। बस मेरी ना यही कोशिश रहती है कि मैं अपने काम को हाथ के हाथ ही समेटती चलूँ। जहाँ भी मुझे कोई भी चीज़ इधर की उधर दिख रही है तो मैं उसको सेट कर देती हूँ। कोई भी सामान इस रूम का दूसरे रूम में आ गया है तो चलते फिरते मैं उस चीज़ को ले जाके उसी की जगह पर रख देती हूँ। तो यहाँ देखें, मैंने जो भी टॉयज़ वगैरह थे बच्चों के, उसको ना मैंने एक ऑर्गेनाइज़र में डाल के रख दिया है। तो आप इस तरह से ना कोई भी बास्केट वगैरह बना सकती हैं। बेड को मैंने फिर से अच्छे से झाड़ के उसको ठीक कर दिया है और यहाँ पे ना मैं बच्चों के कपड़े भी निकाल के रख दूँगी, तो जिससे कि मेरा भी स्कूल से आके अपने कपड़ों को पहन लेगा और मुझे उसके लिए बार बार कवर्ड खोलना नहीं पड़ेगा। इसी के साथ ही हमने ना जो अपना कस्टर्ड मिल्क बनाया था तो वो ठंडा हो गया है बहुत ही अच्छे से। और अब मैं इसको प्यालियों में पलट के और इसके ऊपर थोड़ी सी मेवा को कट करके डाल दूँगी और शाम में हमारी ना बहुत ही अच्छी सी आइसक्रीम यानी कि कस्टर्ड आइसक्रीम बन के तैयार हो जाएगी।
और हम सभी लोग फिर इसको एंजॉय करेंगे। तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कि आप लोगों को मेरे ये छोटे छोटे से टिप्स और घर को ऑर्गेनाइज़ करने का जो तरीका है वो कैसा लगा। साथ ही अगर आज आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लें, जिससे कि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कि आप लोगों को मेरी ये टिप्स कैसे लगे और आप अपने अकॉर्डिंग, अपने टाइम के अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छा सा रूटीन बना सकते हैं, जिसे आप डेली फॉलो करेंगे और इन्जॉय भी करेंगे। क्योंकि ना जब हम अपने टाइम के अकॉर्डिंग अपने रूटीन को सेट करते हैं तो हम उसे फॉलो भी करते हैं और इन्जॉय भी करते हैं और हमारा घर ना उससे नीट एंड क्लीन भी रहता है। तो बस खुश रहिए, अपने रूटीन को बहुत ही अच्छे से एंजॉय करिए और अपने टाइम के अकॉर्डिंग उसको सेट करिए। तो चलें, मिलती हूँ मैं इसी तरह से नेक्स्ट और इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा और ख़ुश रहिएगा और अपने घर को नीट एंड क्लीन रखने के लिए छोटे छोटे से एफर्ट्स और छोटी छोटी सी आदतों को ज़रूर अपनाइएगा।